लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं पादन में उत्तर परदेश का अग्रीरी अस्थान है परदेश की लगबग बान में प्रतिसत छोटी जोद के किसान के लिए बागवानी फसले इकाई छेतर से अधिक आये रोजगारेवं पोशट उपलब्द कराने में सच्छम है बागवान फसलों के निरंतर बढ़ते के उप्योग कर रहे हैं बागवानी फसलों का क्रिसियों सन्वग्रिये छेत के सकल घरेलू उत्पादन योगदान में महतपूर योगदान है बर्ति मांगता था क्रिसी में महतपूर योगदान के काडरी बागवानी फसले प्रात्मिक्ता का छेत बन रहा है बागवानी फ पादक बागों के जिरुद्धार गुडवत्ता युगते रोपर सामगरी का उत्पादन फसल तुड़ाई उपरांत परबंधनिवं अने कार्करमों का क्रियावन्डित क्राकर परदेश में बागवानी का विकास के लिए उत्तर परदेश सरकार द्वारा प्रात्मिकता जा रही है उध्यानेवं खादे पंसकरण करड विभाग उत्तर परदेश द्वारा परदेश फल साकभाजी आलू पुष्पे मसाले असद्धिवं सगंद पान विकास के सासा सहाएक उध्यम के रूप में मानपालन मस्रूम उत्तादत खादे पंसकरण की खेती के लिए व पिकलर सी चाई की अस्थापना उसद्धी पौधे मिशन अंसूची जाती जन जाती बहुमले छेत्रों में बगवानी विकास राष्टी क्रिसी विकास से योजनाईवं खादे पंसकरण के छेत में मानो संसाधन विकासे तु कारकरम का क्रियावयन किया जा रहा है पतरकार के दावे खोकले साबित हो रहे हैं जन्तपत का सबसे बड़ा बगवानी लगबग 15 हेक्टेर में फैला हुआ जिसमें लगबग 600 पेड़ लिची 100 पेड़ आम 25 पेड़ कटल तो वहीं 3000 पेड़ सोगोन के लगे हुए हैं बगवानी का देख बात करने वाले पतरकार के पूछने पर रमसंकर जी बताते हैं कि सरकार के तमाम घोश्रा और अनुदान के वाजुद भी सरकारी उपेच्छा का बगवानी सिकार है सरकार दोरा कोई मदद नहीं मिलती है ऐसे में हम अपने संसद्धनाओं से बगवानी का देख बाल करते हैं कहां, क्या नाम है अपका कहा और कहा रहते हैं?uyu N संकर नाम बरमसंकर कैंधरी जीमपूर रहते हैं ये बागवानीन का देख रहे जाते हैं हां जी करते हैं ये कितना पेंडों का बालानी है? यह पेंड़ एज शहसाव पेंड लीची, सौव पेंड़ आम का नाव से 25 पेंड़ कटार, इसके भाद तीन हज्जार प्रेंड शाथ हों यह जिलेक तो सबसे बड़ी बागमानी है इसके माली का क्या नाम है इसके माली का आगा मुहम्मद सद्धायन